हेलो गाइस, तो चलिए यार हम लोग अपने जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं और अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं stack क्लास के बारे में जो हमारे पास है। तो अभी तक हम लोगों ने अरे लिस्ट को, लिंक लिस्ट को, बहुत सारी चीज़ें अपने कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर समझ ली थी, तो मेक श्योर कि आप वो सारे वीडियो जरूर देखे हों। हमने अपने पिछले वीडियो में समझा था, कुछ पिछले वीडियोस में, कि जो अरे लिस्ट होती है वो इंटरनली एक डायनेमिक अरे का यूज करती है। तो जब भी क्या होता है हमारे पास अरे का साइज, एक अरे की जो कैपेसिटी होती है वो देखिए लिमिटेड होती है, उसका साइज जो होता है फिक्स होता है। तो जब भी हम लोग उसमें एलिमेंट को इंसर्ट करते हैं तो एक टाइम आएगा जब उसमें जो अरे है उसका साइज में मतलब उतने एलिमेंट्स आ जाएंगे तो उसका साइज फुल हो जाएगा, तो हम उसमें एलिमेंट्स को फर्दर इंसर्ट नहीं कर सकते। लेकिन जो डायनेमिक अरे का कॉन्सेप्ट होता है उसमें क्या होता है कि वो जो अरे होगा वो रन टाइम पर अपने साइज को बढ़ा लेगा। अब साइज को कैसे बढ़ाता है, सिंपल सी है यार कि हम प्री एग्जिस्टिंग अरे का साइज तो नहीं बढ़ा सकते, तो हम लोग एक नया अरे बनाते हैं जिसकी कैपेसिटी कुछ ज़्यादा होगी और उस नए वाले अरे में पुराने वाले अरे का जो भी डेटा होगा कॉपी कर देते हैं और पुराने वाले अरे की मेमोरी को रिलीज कर देते हैं और हम लोग अपना ऑपरेशन नए वाले अरे में परफॉर्म करने लगते हैं। तो इसी तरह बार बार से किया जाता है काम जब भी हमारे अरे का साइज फुल हो जाता है, राइट। और लिंक लिस्ट में हमने समझा था कि ये इंटरनली लिंक्ड लिस्ट का यूज करता है। तो ये सारी चीजें हमने सीखी थी। अब हम लोग जो stack पढ़ने वाले हैं, ये stack डेटा स्ट्रक्चर भी इंटरनली डायनेमिक अरे का यूज करता है, मतलब रन टाइम पर ये अपने साइज को घटा या बढ़ा सकता है डिपेंडिंग अपॉन कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसमें है और उसमें कितना स्पेस बचा हुआ है, कितने भी एलिमेंट को रखने के स्पेस बचा हुआ है। तो अब क्योंकि यहाँ पर प्री डिफाइंड क्लास है जैसे पता है, तो हमें उन सब की चीज़ों के बारे में कुछ भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हमें सिंपली क्या करना पड़ता है, क्लास बनाना पड़ेगा और उसके अंदर प्री डिफाइंड फंक्शन होंगे उनको कॉल करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप फील लेना चाहते हो कि एक्चुअली में इंटरनली stack कैसे इंप्लीमेंट किया गया होगा डायनेमिक अरे का यूज करके, तो मेरे पास आपके लिए एक गुड गुड न्यूज है, जहां पर जब मैं आपको अपना डेटा स्ट्रक्चर का कोर्स पढ़ा रहा था, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम का, तो वहां पर हमने आपको यहां पर अभी तक 96 वीडियोस को अपलोड करके रखा है। वहां पर हमने आपको बताया था कि आप किस तरह से stack को इंप्लीमेंट कर सकते हो अरे का यूज करके, और उसके बाद हमने आपको बताया था कि stack को किस तरह से आप इंप्लीमेंट कर सकते हो डायनेमिक अरे का यूज करके, और उसके बाद हमने आपको बताया था कि अरे को, stack को आप किस तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हो लिंक्ड लिस्ट का यूज करके। तो ये तीनों चीजें मैंने पहले ही बता के रखी है। तो आपको एक्चुअली में अगर उन फंक्शंस की कोडिंग करना है अपने से, तो प्लीज आप ये आके यहाँ पर देखो। तो यहाँ पर हमने पहले बताया stack data structure, stack implementation using array, जहां पर हमने नॉर्मल अरे का यूज किया था। जब नॉर्मल अरे का हम लोग यूज करते हैं तो एक टाइम पे क्या होगा, अरे का साइज हमारा फुल हो जाएगा, तो वहां पर हम लोग फर्दर एलिमेंट्स को इंसर्ट या पुश नहीं कर सकते। इसी वजह से हम लोग वहां पर एक मैसेज दे रहे थे कि ओवरफ्लो की जो कंडीशन होती स्टैक ओवरफ्लो, मतलब अब उसमें फर्दर एलिमेंट्स नहीं इंसर्ट किए जा सकते क्योंकि अरे का साइज फुल हो चुका है।
उसी प्रॉब्लम को आगे बढ़, बढ़ते हुए हम लोगों ने क्या सॉल्व किया था कि हम लोगों ने stack को इंप्लीमेंट किया था डायनेमिक अरे का यूज करके। तो एक्चुअली में आप यहाँ पर देखोगे कि हम लोगों ने इस तरह से कोडिंग की है कि अरे का साइज हम लोग बढ़ाएंगे टाइम आने पर और टाइम आने पर घटा भी देंगे। और एक्चुअली में यहाँ पर आप बहुत सारी चीजें सीखोगे। तो मेक श्योर कि आप ये वीडियो जरूर देखो, क्योंकि तभी आपको एक्चुअली में फील आएगा कि किस तरह से stack डेटा स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट किया गया होगा। और आप चाहें तो stack को आप इंप्लीमेंट कर सकते हो लिंक्ड लिस्ट का भी यूज करके। तो यहाँ पर हमने stack डेटा स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट किया था यूजिंग लिंक लिस्ट। ये बहुत ही कमाल का कोर्स हमने डिजाइन किया है यार, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज देख लो। इस तरह से डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन सब कुछ एकदम परफेक्ट तरीके से आपको समझ में आएगा, कोई नहीं बताया होगा, बिलीव मी। तो आप इसको देख लो और समझ लो। फिलहाल अभी तक हम लोगों ने कलेक्शन फ्रेमवर्क पर आ, ये यहाँ पर इतने सारे वीडियोस को अपलोड कर दिए हैं, फाइव वीडियोस को। तो आप इसको इस वाली प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लो, नहीं तो हमारी जावा की जो पूरी पूरी प्लेलिस्ट है उसको एक्सेस कर लो। यहाँ पर जो भी हमने वीडियोस अपलोड किए हैं देखो, आप जावा में मास्टरी कर लोगे, आप कलेक्शन फ्रेमवर्क में मास्टरी कर लोगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। मेक श्योर कि आप ये वीडियो जरूर चेकआउट करो, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम वाली प्लेलिस्ट। ओके, तो अब सिंपल है यार कि हमारे पास क्या है यार, stack क्लास है, उसकी हम ऑब्जेक्ट बना लेंगे, उसमें ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं प्री डिफाइंड फंक्शंस का यूज करके। तो चलिए हम लोग जल्दी से कर लेते हैं। अब ये सिंपल एक फॉर्मेलिटी रह जाती है और इसमें कुछ भी नहीं है। तो यार मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और हमने अभी तक इक्लिप्स को ओपन नहीं करके रखा है, तो मैं सबसे पहले अपने इक्लिप्स को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यार हमने यहाँ पर देखिए, हमने एक सिंपल सी क्लास बना ली stack एग्जांपल, उसके अंदर मेन फंक्शन है और हम लोग सिंपली अब क्या करते हैं, stack का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो हम लोग लिखेंगे stack, stack ऑफ लेट से मैं कुछ इंटीजर टाइप के एलिमेंट्स को रख लेता हूँ यहाँ पर, इंटीजर stack और न्यू stack, ठीक है। यहाँ पर हमने एक stack बना लिया। अब मुझे क्या करना है यार, एलिमेंट्स को रखना है। तो यार मैं एक काम कर लेता हूँ, मैंने कुछ प्रीडिफाइंड फंक्शन लिख करके रखे हैं। अब ये फंक्शन मुझे याद है, ठीक है, आप ये मत सोचना मुझे याद नहीं है। यहाँ पर एक पुश फंक्शन होता है जहां जिसका यूज करके हम लोग एलिमेंट्स को पुश कर सकते हैं अपने stack में। एक पॉप फंक्शन होता है जिसका यूज करके हम लोग अपने एलिमेंट्स को रिमूव कर सकते हैं। एक पीक फंक्शन होता है जो क्या करेगा, हमारे टॉप वाले एलिमेंट को हमें देगा लेकिन उसको रिमूव नहीं करेगा, विदाउट रिमूविंग इट। एक इज फुल नाम से फंक्शन होता है जो बताएगा कि हमारा stack फुल है कि नहीं। एक इज इम्पटी, हमारा stack इम्पटी है कि नहीं। अब अगर आपको stack आता ही नहीं, stack क्या है, तो चलिए थोड़ा सा हम लोग stack के बारे में और समझते हैं। तो stack एक ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है जो last in first out property को फॉलो करता है। Last in first out property क्या होती है?
कि जैसे मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आपके पास कई सारी बुक्स रखी हुई हैं, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आपको एक और बुक्स को उन्हीं के ऊपर रखना है, तो आप सबसे टॉप पर ही बुक्स को रख सकते हो। तो आपके पास एक ही चॉइस है, आप कहीं मिडिल में इंसर्ट नहीं कर सकते। अब आप ये मत बोलना कि हम कई सारी बुक्स को थोड़ा सा ऊपर उठा के उसके मिडिल में इंसर्ट कर दें, तो ऐसा नहीं है। stack डेटा स्ट्रक्चर आपको तब यूज करना है जब आपको कुछ सर्टेन रूल्स को फॉलो करना है। मतलब जब भी आप कोई एलिमेंट्स को पुश करना चाहते हैं तो वो टॉप पर ही जाएगा, और अगर आप पाप कर रहे हो तो टॉप से ही पाप होगा, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास अभी हमने एक stack बनाया यहाँ पर, तो वो हमारा stack क्या है, एम्प्टी है। अब जब कोई एलिमेंट्स हम उसमें पुश करेंगे तो जैसे 20 को इन्होंने पुश किया है यहाँ पर तो 20 आ गया। फिर जब हम 13 को पुश करेंगे तो 13 उसके ऊपर जाएगा, एक के ऊपर एक रहेगा। फिर इस तरह से जब आप एलिमेंट्स को इंसर्ट करोगे तो वो 89 ऊपर चला गया, फिर 90 को पुश कर दिया गया, 11 को पुश कर दिया गया, 45 को पुश कर दिया, फिर 18 को पुश कर दिया गया। तो एक के ऊपर एक ही एलिमेंट्स यहाँ पर रखे जाएंगे, ये कांस्टेंट है, आप मिडिल में कहीं पर भी एलिमेंट को इंसर्ट नहीं कर सकते। तो कभी भी अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना हो जहां पर आप हमेशा स्ट्रिक्टली चाहते हो कि कोई भी एलिमेंट टॉप पर ही आए, तो आप stack डेटा स्ट्रक्चर को यूज कर सकते हो। उसी तरह से पाप ऑपरेशन क्या होता है, ये हमारे stack से एलिमेंट्स को हटाएगा, रिमूव करेगा, डिलीट करेगा। तो पाप क्या करता है कि वो सबसे पहले टॉप वाले एलिमेंट्स को ही हटाएगा। तो जो ये 18 था सबसे बाद में इंसर्ट हुआ था, वो सबसे पहले डिलीट होने वाला है। तो जो लास्ट में आया वो पहले डिलीट हो रहा है, इसीलिए हम बोलते हैं कि last in first out property को stack हमारा फॉलो करता है। तो अगर इस टाइम पर मैं पाप करूं तो सबसे पहले 18 पाप होगा। 18 पाप होने के बाद हमारे पास ऐसा कुछ अरे बचेगा। फिर से अगर मैं पाप करूं तो 45 पाप हो जाएगा, तो हमारे पास ऐसा बचेगा। इस तरह से जब भी हम पाप ऑपरेशन करेंगे तो वो टॉप से ही पाप होगा। तो इसका मतलब आप क्या समझ रहे हो कि जब भी हम एलिमेंट्स को पुश कर रहे हैं तो वो टॉप पर ही जाएगा, और पाप कर रहे हैं तो टॉप से ही पाप होगा, राइट। तो लास्ट इन, जो सबसे लास्ट में आ रहा है वो सबसे पहले पाप होगा, तो first out, last in first out property. यहाँ पर देखिए हमने एक इमेज भी बनाया है, डायग्राम। तो यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरह से पुश भी टॉप पर हो रहा है, पाप भी टॉप पर हो रहा है, है ना। और यहाँ पर stack की अगर इफिशियंसी के बारे में बात करें तो बहुत फास्ट हो जाएगी, क्योंकि देखिए यहाँ पर आपको कोई अगर आपको कुछ चीजें डिलीट करनी है, आपको कुछ सर्च नहीं करना है, टॉप वाले को भगा दो, कुछ इंसर्ट करना है टॉप पर ही रख दो, तो आप सिंपली एक पॉइंटर मेंटेन कर सकते हो जो लास्ट वाले इंडेक्स को हमेशा मैनेज करता रहेगा उस। और अरे है तो कितना इजी हो जाएगा एलिमेंट्स को रखना और डिलीट करना अगर टॉप पर ही करना है। तो वही हमने लिखा है कि all operation are done at the top of the stack, so no comparison or moves of the element are necessary, hence it is very easy. हमने अरे लिस्ट के बारे में समझा था, जब हम लोग वहां पर अरे लिस्ट में कोई एलिमेंट मिडिल में इंसर्ट करते हैं तो वहां पर प्रॉब्लम क्या होती है कि हमें एक स्पेस जनरेट करना पड़ता है और स्पेस को जनरेट करने के लिए कई सारे एलिमेंट्स को एक एक पोजीशन आगे शिफ्ट करना पड़ता है। तो वहां पर जो इंसर्शन ऑपरेशन होता है वो स्लो हो जाता है, इसी तरह से डिलीशन भी स्लो हो जाता है। लेकिन stack एक डेटा स्ट्रक्चर स्पेशली इसीलिए बनाया गया है कि अगर आपको कहीं ऐसा कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है जहां पर सिर्फ और सिर्फ टॉप वाले पर इंसर्शन या डिलीशन करना चाहते हो तो आप stack को यूज करो, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं कुछ आपको एग्जांपल्स देता हूं, मैं एक आपको रियल टाइम का एग्जांपल देता हूं। जैसे तो चलिए यार मैं आपको एक रियल टाइम एग्जांपल दे देता हूं। यहाँ पर मैं एक सिंपल सा क्या करता हूँ, एक अपना नोटपैड ऐसे ओपन कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर कुछ टाइपिंग करता हूँ, ओके। तो मैंने चलिए यहाँ पर कुछ टाइपिंग कर दिया, ठीक है। अब हमने जो ये टाइपिंग किया होगा ये क्या होगा, एक stack में मेंटेन हो जाएगा, ठीक है, पहली बारी। अब चलिए हम लोग इसमें कुछ मॉडिफाई करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर मिडिल में आता हूँ और मैं यहाँ पर कुछ ऐसे कुछ और भी मैं ऐसे टाइप कर देता हूँ, हमने ए ए लिख दिया ऐसे, ठीक है। तो अब जो ये दूसरी बार हमने यहाँ पर इंसर्ट किया है तो ये भी एक stack में मेंटेन हो जाएगा, सबसे टॉप पर चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर भी मैं ऐसे लिख देता हूँ बी बी, तो ये भी एक stack में मेंटेन हो गया होगा सबसे टॉप पर। तो अगर बताइए मैं इसमें पर अगर मैं पाप करूं, पाप करने से मेरा मतलब यहाँ पर क्या होगा कि अगर मैं कंट्रोल जेड करूं तो कौन सा वाला सबसे पहले हटेगा। अब अगर मैं पाप करूं कंट्रोल जेड, तो ये जो बी वाला सबसे हमने लास्ट में इंसर्ट किया था ये पाप होगा। तो मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूं, देखिए बी वाला हट गया है। तो अभी सबसे टॉप पर कौन होगा, ये वाला होगा। तो अगर मैं इसको क्या करूं, अगर मैं कंट्रोल जेड करता हूं देखिए तो एक दो जो हमने वैल्यू इंसर्ट की थी वो भी हट रही है और उसके बाद वो भी हट गया कंट्रोल जेड करने पर। और फिर से अगर मैं कंट्रोल जेड करूं तो हमारा ये वाला भी हट जा रहा है, है ना। और अगर मैं कंट्रोल वाई करता हूं तो अब इस तरह पुश हो रहा है ना, जिस आर्डर में गए थे। अगर मैं कंट्रोल जैसे वाई कर रहा हूं देखिए तो उसी आर्डर में सभी आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो पुश और पॉप वाला जो ऑपरेशन है stack में, तो stack का यूज यहाँ पर हो रहा है, आप समझ सकते हो, ठीक है। तो और भी कई सारे एग्जाम्पल हैं इसके, तो चलिए से तो चलिए हम लोग अपना आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर मैं समझाता हूं आपको कि किस तरह से हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। और भी कई सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं, जैसे मम्मी लोग जो चूड़ियां पहनती हैं तो वो एक के बाद एक पहनती है ना, तो जो सबसे पहले पहनी होगी तो उसको तो वो पहले नहीं हटा सकती है ना, अगर रिमूव करना है तो जो सबसे लास्ट में पहनी होगी उसे पहले हटाना पड़ेगा, उसके बाद वन बाई वन करके हटाना पड़ेगा, राइट। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स आपके पास मिल जाते हैं, आप गूगल सर्च कर लेना, मिल जाएगा, राइट। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और मैं यहाँ पर चलता हूँ यार अपने यहाँ पर, ओके। अब हम लोगों को यहाँ पर एलिमेंट्स को रखना है, तो अभी हमने आपको सारे फंक्शन के बारे में बता दिया था। तो हमारे पास एक क्या फंक्शन होता है, stack डॉट पुश नाम से फंक्शन, पुश देखिए, और लेट से मैं इसमें टेन रख देता हूँ तो टेन सबसे पहले चला गया है ना। उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ और पुश कर देता हूँ, मैं यहाँ पर ट्वेंटी कर देता हूँ, यहाँ पर थर्टी कर देता हूँ, और यहाँ पर 40 कर देता हूँ। तो अब हमारे पास बताइए यहाँ पर 4 एलिमेंट्स हैं और अगर हम अपने stack को प्रिंट करें तो देखिए हमारे पास यहाँ पर 4 एलिमेंट्स प्रिंट हो जाएंगे। अब सबसे टॉप पर क्या होगा, 40 होगा, क्योंकि 40 सबसे बाद में इंसर्ट हुआ है। तो अगर अब मैं पॉप करूं, पॉप करने के लिए कैसे करेंगे, अब हम फंक्शन को कॉल कर लेंगे ऑब्जेक्ट का यूज करके, stack डॉट पॉप फंक्शन को कॉल कर लेंगे, पॉप हो गया। और उसके बाद अगर मैं प्रिंट करूं तो कौन सा वाला प्रिंट हुआ होगा, मतलब कौन सा वाला पॉप हुआ होगा, 40। तो अब हमारे वो stack में 3 ही एलिमेंट्स बचेंगे, 30 40 हमारा पॉप हो गया होगा, है ना। पॉप फंक्शन क्या, जो एलिमेंट्स रिमूव हो रहा है उसको रिटर्न भी करता है। मैं यहाँ पर ऐसे करता हूँ, देखिए क्या रिटर्न कर रहा है पॉप फंक्शन यहाँ पर 40। इसका मतलब जिस भी एलिमेंट को वो डिलीट कर रहा है उसको रिटर्न भी करता है। तो मैंने यहाँ पर प्रिंट कर दिया, है ना। और एक हमारे पास फंक्शन होता है पीक फंक्शन, अभी अभी हमने आप देखा था। पीक फंक्शन क्या करेगा कि जो सबसे ऊपर वाला एलिमेंट्स है उसको हमें बताता है और उसको डिलीट नहीं करता है। ये यहाँ पर आपको समझना है। तो अगर मैं यहाँ पर सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंटर लगाऊं और मैं stack डॉट पीक फंक्शन को कॉल करूं तो देखिए वो रिटर्न कर देगा। अब जो भी रिटर्न करेगा उसको हम लोग प्रिंट कर रहे हैं। तो अभी हमारे में ये सारे एलिमेंट्स थे, राइट। ये सारे एलिमेंट्स के बाद हमने प्रिंट किया, फिर हमने पॉप कर दिया, पॉप करने के बाद फिर प्रिंट किया तो पॉप 40 हो गया हो। तो अभी हमारे एलिट्स, हमारे stack में 10 20 30 होंगे और जब हम पिक करेंगे तो हमें 30 दिखना चाहिए, है ना। तो ये देखिए जब हमने यहाँ पर आ, क्या हो गया, यहाँ पर देखिए सबसे पहले जब मैंने यहाँ से प्रिंट किया, stack को प्रिंट किया तो सारे एलिमेंट्स यहाँ पर आ गए। उसके बाद हमने पॉप कर दिया। जब हमने पॉप कर दिया तो कौन सा वाला एलिमेंट्स पॉप होना चाहिए था, 40 होना चाहिए था। तो यहाँ पर इसने 30 को प्रिंट किया है। क्या गलती कर दी मैंने यहाँ पर, अरे यार मैं क्या कर रहा हूँ यार, वन सेकेंड। तो यार मैं फिर से रन कर देता हूँ, वो हमारे एडिटर की प्रॉब्लम थी। यहाँ पर देखिए मैं रन करता हूँ तो 40 पॉप हो गया। जब इसके बाद 3 एलिमेंट्स हमारे stack में बचे तो हमने पिक किया तो हमें लास्ट वाला एलिमेंट 30 मिल रहा है और ये डिलीट नहीं करेगा। अगर डिलीट नहीं करेगा, अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप एक बार और stack को प्रिंट कर लो, ये आपको नीचे भी प्रिंट कर देगा। देखिए 30 एलिमेंट इसने डिलीट नहीं किया। ओके, क्या कर रहा है यार ये, फिर से रन करता हूँ। देखिए यहाँ पर ये हमारा ये हमारा 3 एलिमेंट है, उसमें हमने पिक किया तो 30 मिला और उसके बाद हमने प्रिंट किया तो उतने ही एलिमेंट्स हमारे इसमें बचे हुए हैं। और हमारे पास कौन सा फंक्शन था, is full is empty function है हमारे पास। यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं कि हमारा stack फुल है कि नहीं है, राइट। तो अगर मैं यहाँ से अगर मैं system dot out dot printer लगाऊं और मैं stack dot is full function को कॉल करूं, Stack dot is is empty, क्या एम्प्टी है? तो फॉल्स, एम्प्टी नहीं है। इस एम्प्टी के बाद तो हमें इस फुल भी तो आना चाहिए, तो मैं यहाँ से stack dot is is full नहीं आ रहा है, मैं देख लेता हूँ। इज फुल मैंने कहाँ से लिखा था इज फुल फंक्शन। चलिए अब इज फुल फंक्शन नहीं है तो आप इसको हटाई दीजिए, ढूंढ लीजिएगा, अगर होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो बहुत सही है, राइट। आई होप दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा यार, बहुत सिंपल सी चीज़ है ये, ठीक है। तो कुछ नहीं है यार, इसमें दो चार प्रीडिफाइंड फंक्शन है, आप फंक्शन को याद कर लो और काम कर लो। अब एक्चुअली में अगर आपको समझना है stack वगैरह किस तरह से काम करते हैं तो आप प्लीज़ यहाँ पर आओ और इनको देखो जहाँ पर एक्चुअली आप इंप्लीमेंट करोगे एक्चुअली, तो यहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हो, राइट। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आया होगा सारी चीज़ें। मैं मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you so much, bye bye.